नमस्कार साथियों, आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे hindi sahitya से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में, जो कि ba के पंचम सेमेस्टर के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। अगर आप ba के 5th semester में हैं और आप सोच रहे हैं कि हमारे एक सब्जेक्ट के कितने पेपर होने वाले हैं, तो सोचना जाहिर सी बात है, चूँकि एक सब्जेक्ट के अब आपके दो पेपर होने वाले हैं। अधिकतर विश्वविद्यालय में दो पेपर और कुछ कुछ में तीन चार पेपर भी होने लगे हैं। जैसे दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में आपको तीन चार पेपर देखने को मिल सकते हैं, हालांकि दो ही पेपर होते हैं बेसिकली, ठीक है। जब आप ba के थर्ड सेमेस्टर, थर्ड ईयर में होते हैं, यानी कि 5th semester और सिक्स सेमेस्टर में, तब आपको एक मेजर सब्जेक्ट कम पढ़ना होता है और माइनर सब्जेक्ट का जो लफड़ा है वो ख़त्म हो जाता है, यानी कि माइनर सब्जेक्ट भी आपको नहीं पढ़ना होता है और मेजर सब्जेक्ट जो तीन आप पहले पढ़ते थे उनमें से केवल दो मेजर सब्जेक्ट आपको पढ़ने होते हैं। बहरहाल यहाँ पर दो मेजर सब्जेक्ट यानी कि लगभग चार पेपर आपको देने होते हैं, एक सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, ठीक है। तो hindi sahitya में आप पढ़ेंगे तो ये पहला पेपर है उसका, पेपर नंबर वन, जिसमें आपको sahityashastra और Hindi alochana से बनने वाले इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आज की वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, जो पिछले दो तीन वर्षों में परीक्षा में पूछे भी गए हैं और जिनकी दो हज़ार पच्चीस की परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो बिल्कुल आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, shuklastudypoint आपके साथ बना हुआ है और ऐसे ही और तमाम प्रकार के सब्जेक्ट की वीडियो लगातार आपके समक्ष आती रहेगी। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय, राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी, महाराजा सुहेलदेव आजमगढ़ यूनिवर्सिटी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आगरा यूनिवर्सिटी, ऐसे और भी कई विश्वविद्यालय जिनकी परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव होने वाली हैं, उन सभी के लिए ये लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, ठीक है। और बाकी जिनकी परीक्षाएं लिखित होती हैं उनके लिए ऑलरेडी मैंने एक प्रकार से महासंग्राम रिवीजन क्लास या model paper करवा रखा है। जल्द ही और भी क्लासेस hindi की लिखित की और ऑब्जेक्टिव की लगातार आती रहेंगी, तो किसी भी बात को लेकर के आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी सी तबीयत मेरी ठीक हुई है तो क्लासेस आपकी आ चुकी हैं, ठीक है। चले ba पंचम सेमेस्टर की मैं बात करूं तो इसमें आपको sahityashastra Hindi alochana के बारे में जानना है, तो आज हम हंड्रेड MCQs के बारे में, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में जानेंगे। इससे बाहर आपकी परीक्षा में कुछ नहीं आने वाला है, आप दो तीन चार model paper देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपको कहीं से कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दो हज़ार तेईस, चौबीस, पच्चीस, मतलब तेईस चौबीस में जो पूछे गए क्वेश्चंस हैं उनके बारे में यहाँ से जो है उसके बारे में मैंने रखा, तमाम प्रश्न जो पूछे गए प्रीवियस ईयर में उसको भी मैंने यहाँ पर रखने का काम किया है। चले, जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो और देखने के लिए, ठीक है। चलें, क्वेश्चन नंबर एक आपके समक्ष आ चुका, प्रतिभा। प्रश्न क्या आ चुका भैया? प्रतिभा। प्रतिभा कोई लड़की नहीं है, प्रतिभा होती है काव्य करने की प्रतिभा, ठीक है। क्या होती है? काव्य करने की प्रतिभा, यानी कि किसी व्यक्ति के अंतर्गत कौन सा टैलेंट है, या किस टैलेंट के द्वारा कोई व्यक्ति काव्य को लिखता है या काव्य को करता है, काव्य का सृजन करता है, ठीक है, वो प्रतिभा होती है, काव्य प्रतिभा कहते हैं। काव्य हेतु, काव्य किस उद्देश्य से लिखा गया उसको काव्य हेतु कहते हैं, ठीक है। काव्य प्रयोजन, काव्य का क्या उद्देश्य है, क्या लक्ष्य निर्धारित किया गया है, काव्य का प्रयोजन वो होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर। देखिए प्रश्न है आपका, प्रश्न क्या आ चुका भैया, देखिए चलिए प्रश्न है प्रतिभा अपूर्व वस्तु निर्माण समता त्रज्ञा कहा, किसने कहा? प्रतिभा अपूर्व वस्तु निर्माण समता त्रज्ञा किसने कहा? अभिनव गुप्त, भट्ट तौत या दंडी या इनमें से कोई नहीं। अच्छा, ये जो अभिनव गुप्त या दंडी, आचार्य दंडी, भट्ट तौत, ये सब कौन है? ये सब संस्कृत के विद्वान हैं, संस्कृत के आचार्य हैं। इन्होंने जो संस्कृत काव्यशास्त्र है उसमें बड़ी महती भूमिका निभाई, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई, इसलिए इनका नाम बड़ा फेमस रहा। जैसे रस संप्रदाय के प्रमुख आचार्य भरत मुनि, ठीक है, ऐसे ही बामन आचार्य जो थे उन्होंने रीति संप्रदाय का प्रणयन किया, ठीक है। ऐसे ही आप देखते हैं कुंतक, ठीक है, क्षेमेंद्र, आनंदवर्धन ध्वनि संप्रदाय के प्रणेता आचार्य रहे, ठीक है। ऐसे ही आप देखेंगे आचार्य भामह अलंकार संप्रदाय के प्रणेता रहे। तो ऐसे तमाम प्रकार के आचार्य आपको मिलेंगे, ठीक है। आचार्य विश्वनाथ आप देखते हैं साहित्य दर्पण नाम की पुस्तक लिखते हैं जो कि बड़ी फेमस पुस्तक है। तो ऐसे तमाम मिलेंगे। तो प्रतिभा अपूर्व वस्तु निर्माण की क्या है, समता प्रज्ञा है, किसने कहा? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। 2022 में प्रश्न पूछा गया था, इसको अभिनव गुप्त ने कहा था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर? किसने कहा था भैया? अभिनव गुप्त ने कहा था। ओके, चले तो मैं डिस्कस कर रहा था कि प्रतिभा जो होती है ये अपूर्व वस्तु निर्माण क्षमता प्रज्ञा किसने कहा इसको, प्रतिभा को? तो अभिनव गुप्त महोदय ने कहा, इसका ये ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन से वाच्यवाचक मिश्र शब्दात्मा काव्यम उक्ति है, किसकी उक्ति? 2022 में प्रश्न पूछा गया था। क्या कहा था? वाच्यवाचक मिश्र शब्द आत्मा काव्यम किसने कहा था इस उक्ति को? इसको कहा था आनंदवर्धन ने। किसने कहा था? आनंदवर्धन। आनंदवर्धन कौन है भाई? आनंदवर्धन जो है ये ध्वनि संप्रदाय के आचार्य हैं। इनका क्या नाम, ये कौन है? ध्वनि संप्रदाय, ध्वनि संप्रदाय के प्रणेता हैं, ध्वनि संप्रदाय के प्रणेता आचार्य हैं, ठीक है, प्रणेता है कौन? आनंदवर्धन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बहुत ही फेमस व्यक्ति आनंदवर्धन। इन्होंने ध्वनि काव्य की आत्मा कहा कि जो ध्वनि होती है वही काव्य की आत्मा होती है, ठीक है। इन्होंने कहा था कि वाच्यवाचक मिश्र शब्द आत्मा काव्यम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, काव्यम ग्राह ग्राहम अलंकारात, यानी काव्यम ग्राहम अलंकारात किस आचार्य की उक्ति है? तो आचार्य बामन ने इसको कहा था। किसने कहा था? आचार्य बामन। बामन ने किस संप्रदाय का प्रणयन किया भैया? बामन ने रीति संप्रदाय का प्रणयन किया। किसका? रीति संप्रदाय।
रीति संप्रदाय के आचार्य कौन है? आचार्य वामन। आचार्य भामह कौन है? आचार्य भामह की एक प्रकार से काव्य अलंकार पुस्तक है, ठीक है, और ये अलंकार को एक प्रकार से काव्य की आत्मा मानते हैं, ठीक है। किसको मानते हैं? अलंकार को, यानी अलंकार संप्रदाय के प्रणेता आचार्य हैं आचार्य भामह, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। और रीति संप्रदाय के प्रणेता आचार्य हैं वामन, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। और रस संप्रदाय के प्रणेता आचार्य कौन है? वो है भरत मुनि, यानी कि रस को काव्य की आत्मा कौन मानते हैं? भरत मुनि मानते हैं। रीति को काव्य की आत्मा कौन मानते हैं? तो वामन मानते हैं। और आपसे पूछे अलंकार को काव्य की आत्मा कौन मानते हैं, तो आप बताएंगे कि भामह मानते हैं, ठीक है, दंडी मानते हैं। दंडी भी भामह के ही पद चिन्हों पर आगे बढ़े। ऐसे ही आपसे पूछेगा कि ध्वनि को काव्य की आत्मा किसने माना, तो आनंदवर्धन ने माना, ठीक है। ऐसे ही आप और आगे चल करके चीज़ों को पढ़ेंगे। बेसिकली छह संप्रदाय संस्कृत में, संस्कृत काव्यधारा में आपको मिलेंगे। तो काव्यम ग्राहम अलंकारात किस आचार्य की उक्ति? आचार्य वामन की। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तद्दोषौ शब्दार्थो सम समनु अलंक अलंकृति पुनः क्वापि, बताएं। तद्दोषो शब्दार्थी सुमनवलंकृति पुनः क्वापि, ये काव्य की परिभाषा किसने दी है? इसको दिया है किसने भैया? आचार्य मम्मट ने। किसने दिया है ये काव्य की परिभाषा? आचार्य मम्मट ने दिया है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षा में खूब पूछा गया है। रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, काव्य की परिभाषा किसने दी है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जगन्नाथ, आचार्य जगन्नाथ ने यह परिभाषा दी है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर होगा। क्लियर। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, काव्य सर्वाधिक सुखी एवं श्रेष्ठतम हृदयों के श्रेष्ठतम और सर्वाधिक सुखी वीक्षणों का लेखा जोखा होता है, किसने कहा? काव्य की परिभाषा इसको दी है शैली महोदय ने। शैली एक पाश्चात्य विचारक है, विद्वान है, पाश्चात्य विचारक है, ठीक है। चूँकि हमको केवल भारतीय काव्यशास्त्र नहीं बल्कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र के बारे में भी जानना है, इस वजह से हम इन चीज़ों को पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन से, कविता शब्दों की अदालत में खड़े बेकसूर आदमी का हल हलफनामा होती है, बताएं। कविता शब्दों की अदालत में खड़े बेकसूर आदमी का हलफनामा है, काव्य की परिभाषा किसके द्वारा दी गई? काव्य की यह परिभाषा किसने दी है भैया? ये दी है जो है सुदामा प्रसाद पांडे, इनका उपनाम था धूमिल, तो सुदामा प्रसाद पांडे ने एक प्रकार से इसको दिया है। सुदामा प्रसाद पांडे बड़े ही एक प्रकार से, मतलब वो नग्नता भी आप देखेंगे उनके रचनाओं में, या उनकी जब भाषा की विद्रूप विद्रूपता आपको दिखेगी, मतलब कि भाषा को एक प्रकार से मतलब कैसे कि जो एक प्रकार से ऐसा होता है कि जो न्यूडिटी टाइप का एक प्रकार से जो भाषा में होता है नग्नता, वो भी आपको एक प्रकार से इसमें आपको दिखेगा। तो धूमिल का नाम है पूरा सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल, ठीक है। क्या नाम है? सुदामा प्रसाद पांडे धूमिल, सुदामा प्रसाद पांडे, ठीक है। और इनका उपनाम है धूमिल। तो धूमिल ने ही कहा था कि कविता जो होती है शब्दों की अदालत में खड़े बेकसूर आदमी का हलफनामा होती है, ठीक है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। रस संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? तो रस संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं भरत मुनि, ठीक है, ध्यान रखिए कौन है? भरत मुनि। भरत मुनि की रचना एक बड़ी फेमस है, क्या नाम है उसका? भरत मुनि की रचना कौन है भैया? नाट्यशास्त्र। क्या नाम है उस रचना का? नाट्यशास्त्र, ठीक है, ध्यान रखेंगे। क्या नाम है? नाट्यशास्त्र, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। नाट्यशास्त्र पुस्तक किसने लिखी है? भरत मुनि ने लिखी है, ठीक है। और इन्होंने, आप बताएं कि नाटक को पांचवा वेद, नाटक को पांचवा वेद किसने कहा? नाटक को पांचवा वेद भी भरत मुनि ने ही कहा था, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। परीक्षा में कई बार प्रश्न पूछा गया, इस वजह से मैंने सोचा आपको बता दिया जाए। अगला क्वेश्चन से भरत मुनि के ग्रंथ का नाम बताइए। भरत मुनि के ग्रंथ का क्या नाम है भैया? फटाफट से, मतलब कि इनके ग्रंथ का नाम क्या है, फटाफट से आप बताएंगे। तो इनके ग्रंथ का नाम है भैया, इनके ग्रंथ का नाम है नाट्यशास्त्र। और ये आपसे अब यहाँ पर पूछ सकता था कि चौथी शताब्दी का है, तो चौथी शताब्दी के आसपास का इनका ग्रंथ है, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भरत मुनि का समय क्या माना जाता है? तो दूसरी शताब्दी के आसपास मानते हैं, ठीक है, दूसरी से चौथी शताब्दी के आसपास मान सकते हैं हम भरत का। भरत मुनि कितने रस माने हैं? भरत मुनि ने कितने रस? तो रसों की संख्या भरत मुनि ने आठ मानी है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए, अगर आपको ऐसे ही question paper भी चाहिए, जैसे पिछले साल का जो question paper है उसकी पीडीएफ चाहिए, या जो भी क्लास ये भी चल रही है इसकी पीडीएफ आपको प्राप्त करनी है, ठीक है, hindi की, hindi के Paper-1 Paper-2 की दोनों के पेपर जो है राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी के प्रीवियस ईयर के हल question paper, ठीक है, दोनों पेपर के, और साथ ही साथ में दो दो तीन तीन पेपर आपको मिल जाएंगे, model paper मिल जाएंगे और पीडीएफ नोट सबके मिल जाएंगे। तो अगर आपको hindi की या किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ नोट चाहिए, साथ ही साथ में analytic ability and digital awareness जो आपका को करिकुलर है इसका भी आपका पीडीएफ नोट्स और वीडियो लेक्चर्स या लाइव क्लासेस चाहिए, तो आप एक प्रकार से ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे यूट्यूब पर क्लासेस आपकी होंगी, बट अगर पीडीएफ आपको प्राप्त करनी है बेसिकली तो आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आपको ग्रुप में ज्वाइन करना है, एसएमएस करना है इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर, ठीक है, साठ बार, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर इक्यानबे इकसठ तिरानवे साठ बासठ, इस पर आपको अपना नाम, ठीक है, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम और आपके क्या-क्या सब्जेक्ट्स, अपने सब्जेक्ट्स के नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद में एक प्रकार से आपके पास एक स्कैनर सेंड किया जाएगा, उसी पर मात्र हंड्रेड रुपीज़ आपको सेंड कर देने होंगे और उसका स्क्रीनशॉट हमारे पास सेंड कर देना होगा। उसके बाद में आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप से, ठीक है। उसमें आपको एक प्रकार से जो भी क्लासेस आगामी होंगी उनकी वीडियोज़ आपको मिल जाएगी, साथ ही साथ में जो भी क्लासेस होने वाली होंगी, मतलब कि जो आने वाली होंगी उनकी वीडियोज़ लिंक मिलेगी, और जो प्री मतलब कि वीडियो हो चुकी है उनकी आपको एक प्रकार से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, और सभी की पीडीएफ आपके पास पर्सनली सेंड कर दी जाएगी आपके व्हाट्सएप पर। आप उस पीडीएफ को निकलवा भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, फोटोकॉपी निकलवा सकते हैं, आराम से पढ़िए, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी उसमें, ठीक है। तो इस तरीके से आप ज्वाइन हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, बहुत ही बारीकी के साथ चीज़ों को आप समझ पाएंगे। वहाँ पर प्रीवियस ईयर के question paper की भी पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ की नहीं, केवल hindi की नहीं, बल्कि आपका hindi के साथ अगर आपका संस्कृत है तो उसकी भी, अगर आपका पॉलिटिकल साइंस है, जियोग्राफी है, हिस्ट्री है, तो सबकी क्लासेस आपकी होंगी। लिखित का भी मिलेगा, ऑब्जेक्टिव का भी मिलेगा, तो जिनको भी जो भी ज्वाइन करना है आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आपका को करिकुलर वाला भी यहाँ पर मिल जाएगा। और कितने रुपये, मात्र और मात्र हंड्रेड रुपीज़ में। अगर आप नहीं चलाते हैं गूगल पे, फ़ोन पे कुछ भी नहीं चलाते हैं तो आप किसी दूसरे से भी सेंड करवा सकते हैं, ठीक है। अब आप लोगों को तो बताने की ज़रूरत है नहीं कि shuklastudypoint आपके लिए कैसा तैयारी करवाता है, जो model paper मैं देता हूँ वहीं से सब कुछ आता है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा और प्रैक्टिस सेट कर लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों की प्रैक्टिस करने की तरीका मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि आप एक बार वीडियो देखेंगे, फिर आप जो मैं पीडीएफ सेंड करूंगा उस पीडीएफ को एक प्रकार से आप निकलवा करके फिर आप उसको पढ़ेंगे, ठीक है। मतलब उसको आप टिक करके मतलब देखेंगे कि हमने कितना, हमारे दिमाग में कितनी बातें रुकी, फिर आप अपना स्कोर चेक करेंगे आकर के वीडियो देख करके। तो इस तरीके से जब आप पढ़ेंगे तो पाँच छः ज्ञानेंद्रिय आपके काम करेंगे और बहुत आगे तक आप जाएंगे, ठीक है। चले तो फटाफट से एसएमएस करिए इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ पर और इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ और तुरंत ग्रुप ज्वाइन कर लें, ठीक है। चले बताइए भैया, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। वीर बीभत्स, वीर बीभत्स और रौद्र रस में कौन सा गुण होता है, बताएं। कौन सा गुण गुम होता है इनमें से, बताएं फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। वीर रस, बीभत्स रस, ठीक है, और रौद्र रस, इनमें कौन सा गुम होता है? ओज मतलब कौन सा गुण होता है, ठीक है, बताएं फटाफट से आप बताने का प्रयास करें। जहां पर कहीं पर वीर रस की बात हो रही हो, बीभत्स रस की बात हो रही हो, रौद्र रस की बात हो रही हो, वहां पर कौन सा गुण होगा, बताएं। वहां पर कौन सा गुण होगा? गुण कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं काव्य गुणों की संख्या। एक होता है ओज गुण, एक माधुर्य और एक प्रसाद गुण, ठीक है। तो जहां पर वीर रस, बीभत्स रस, रौद्र रस और ये सब होगा, वहां पर कौन सा एक प्रकार से गुण होगा? वहां पर ओज गुण होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण है, पिछले वर्ष में परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है। अगला क्वेश्चन से प्रसाद गुण की प्रमुख विशेषता क्या है, बताएं। प्रसाद गुण की प्रमुख विशेषता ये होती है कि अर्थ की स्पष्टता इसमें होती है। इसका डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न देखेंगे, सभी रसों के उत्कर्ष में सहायक गुण कौन सा होता है? सभी रसों के उत्कर्ष में जो सहायक गुण होता है वो गुण होता है कौन सा? प्रसाद गुण। प्रसाद गुण सभी रसों के उत्कर्ष में सहायक गुण माना जाता है।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, रस का धर्म किसे कहा जा, जाता है? बताएं। रस का धर्म आनंद को, गुण को, अलंकार को या वृत्ति को? तो रस का धर्म जो होता है वो गुण को कहा जाता है। रस का धर्म किसको कहते हैं? गुण को कहते हैं। Option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चले फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। बताएं भैया, आचार्य मम्मट के अनुसार काव्य गुणों की संख्या कितनी है? बताएं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आचार्य मम्मट के अनुसार काव्य गुणों की संख्या तीन है, ठीक है। कौन कौन से? आपके ओज, माधुर्य और प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काव्य में भावनाओं को उत्साहित करने वाले गुण को क्या कहते हैं? काव्य में भावनाओं को उत्साहित करने वाले गुण को क्या कहते हैं भैया? तो काव्य में ऐसी चीज़ें जो भावनाओं को उत्साहित करती हैं, ऐसे गुण, उनको बोलते हैं ओज गुण। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, किसी भी शब्द में अंतर्निहित अर्थ को प्रकट करने वाले व्यापार को क्या कहते हैं? किसी भी शब्द में अंतर्निहित अर्थ को प्रकट करने वाले व्यापार को शब्द शक्ति कहा जाता है। शब्द शक्तियाँ कितनी प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। कितनी? तीन होती हैं शब्द शक्तियाँ। कौन कौन सी? अभिधा, लक्षणा, व्यंजना। अभिधा शब्द शक्ति का मतलब क्या होता है? सीधे सीधे जैसे कि जो बातें आप कह रहे हैं, शब्द का अर्थ भी वही होगा जो हम कह रहे हैं। और जो अभी लक्षणा और व्यंजना होती है, मुहावरे वाली शब्दावलियाँ होती हैं कि आपने कहा कि मुहावरा, लोकोक्ति बोल दी कोई, ये सब, ठीक है। और यही सब होती है अभिधा लक्षणा आपकी, जिसमें मतलब कहा कुछ और जा रहा है और उसका भावार्थ कुछ और है। निम्न में से अभिधा शब्द शक्ति द्वारा प्रकट नहीं होने वाला अर्थ कौन सा है? अभिधा सख्त शब्द शक्ति के द्वारा प्रकट नहीं होने वाला अर्थ इनमें से होता साक्षात संकेती अर्थ, ठीक है, क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न, प्रयोजनवादी लक्षणा के निम्न में से उपभेद नहीं है, बताएं। प्रयोजनवती, प्रयोजनवती लक्षणा के निम्न में से उपभेद नहीं है। तो प्रयोजनवती लक्षणा में कड़ा लक्षणा नहीं आती, बाकी गौड़ी लक्षणा, शुद्धा लक्षणा और उपदान लक्षणा, ये तीनों लक्षणा आती हैं। कौन सी शब्द शक्ति में ध्वन्यार्थ प्रकट होता है? बताएं। ध्वनि का भी अर्थ प्रकट होता है, तो कौन सी शब्द शक्ति में? लक्षणा में जो होता है ध्वनि का अर्थ प्रकट होता है, ध्वन्यार्थ प्रकट होता है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। कौन सी शब्द शक्ति में ध्वन्यार्थ प्रकट होता है? बताएं। कौन सी शब्द शक्ति में ध्वन्यार्थ प्रकट होता है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। कौन सी शब्द शक्ति में ध्वन्यार्थ प्रकट होता है? ध्वन्यार्थ लक्षणा व्यंजना में हो सकता है, ठीक है, तो लक्षणा लगा सकते हैं आप। वही क्वेश्चन फिर से रिपीटेड होगा, चले छोड़ दें उसको।
अगला क्वेश्चन से कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय या खाए बौराए जगुआ पाए बौराए। कनक माने होता है सोना, एक कनक माने धतूरा। इसमें क्या है कि भाई अगर आप सोना या धतूरा खाओगे, सोना को पा जाओगे तो पगला जाओगे ज़्यादा, और धतूरे को खाओगे तो पगला जाओगे, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। इसमें कौन सी शब्द शक्ति है, फटाफट से आप बताएंगे। इसमें कौन सी है? कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय या पाए बौराए जगुआ खाए बौराए। इसमें अभिधा सब शक्ति है, जो है उसका सेम सेम टू सेम अर्थ। व्यंजना सब शक्ति के मुख्यतया दो भेद होते हैं, कौन कौन से? तो व्यंजना सब शक्ति के दो भेद होते हैं, एक होता है शाब्दी व्यंजना, एक होती है आर्थी व्यंजना। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। प्रश्न है, किस किस शब्द शक्ति में संदर्भ प्रसंग के आधार पर अर्थ का स्वरूप तक होता है, बताएं। किस शब्द शक्ति में शक्ति के संदर्भ में आधार प्रसंग के आधार पर अर्थ का स्वरूप तक निश्चित होता है, तो होता है व्यंजना शब्द शक्ति में। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक जरूर करते रहिएगा ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो और देखने के लिए, ठीक है। सभी दोस्तों से निवेदन है कि वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक करते रहिएगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लगातार आपके लिए लाता रहूँगा और आप सभी लोग बहुत ही बारीकी के साथ अध्ययन कर रहे हैं, इसके लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आप सभी का प्यार हमेशा बना रहना चाहिए। चले, प्रसन्नता शब्द में कौन सी ध्वनि है, बताएं। प्रसन्नता शब्द में कौन सी ध्वनि है भैया? तो प्रसन्नता शब्द में युग्मक ध्वनि का प्रयोग हुआ। किस ध्वनि का? युग्मक ध्वनि का प्रयोग होगा। परीक्षा में प्रश्न पूछा गया, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन 2022 में रूपक के भेद नहीं है, बताएं। रूपक का भेद क्या नहीं इनमें से? रूपक का भेद देखें, नाटक, प्रकरण और प्रहसन, ये रूपक के भेद होते हैं, जबकि प्रस्थान इसका भेद नहीं होता। तो पूछा गया कि कौन सा भेद नहीं है, तो यही भेद नहीं है, ए, इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, रूपक के भेद माने जाते हैं। रूपक के कितने भेद हैं? दस, आठ या नौ? तो रूपक के दस भेद होते हैं। कितने भेद? परीक्षा में कई बार आया, रूपक के दस भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। उपरूपक के भेद हैं, बताएं। उपरूप उप उपरूपक के कितने भेद हैं भैया? उपरूपक के अट्ठारह भेद होते हैं, रूपक के दस भेद और उपरूपक की बात की जाए तो अट्ठारह भेद। अगला प्रश्न, आचार्य देव ने किस भाव को चौंतीसवां संचारी भाव कहा? बताएं। संचारी भावों को में से चौंतीसवां संचारी भाव को एक प्रकार से आचार्य देव ने कौन से भाव को चौंतीसवां संचारी भाव कहा? तो छल को एक प्रकार से चौंतीसवां संचारी भाव कहा। मम्मट का काव्य प्रकाश, काव्य प्रकाश एक ग्रंथ है, पुस्तक है। काव्य प्रकाश के लेखक कौन है? तो आचार्य मम्मट है। तो इनका संबंधित ग्रंथ जो काव्य प्रकाश है किससे रिलेटेड है? तो काव्य प्रकाश जो है ये किससे रिलेटेड है भैया? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। मम्मट का तो ध्वनि से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। ध्वनि को काव्य की आत्मा किस आचार्य ने माना है? ध्वनि को काव्य की आत्मा कौन मानते हैं भैया? ध्वनि को काव्य की आत्मा एक प्रकार से कौन मानते हैं? आनंदवर्धन मानते हैं। कौन मानते हैं? Anandavardhana. Option number D correct answer होगा। रस ध्वनि को काव्यात्मा पद पर किसने प्रतिष्ठित किया? तो आनंदवर्धन ने प्रतिष्ठित किया। आनंदवर्धन वही व्यक्ति हैं जिन्होंने ध्वनि संप्रदाय का प्रणयन किया, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्नलिखित में से किसने ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तन किया? बताएं, निम्नलिखित में से किसने ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तन किया? तो आनंदवर्धन ने ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तन किया है, बी ऑप्शन। श्रृंगार रस की दृष्टि से नायक के प्रकार होते हैं। देखिए श्रृंगार रस की दृष्टि से नायक के प्रकार में आपके अनुकृत नायक, धृष्ट नायक और दक्षिण नायक के तीनों होते हैं। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, प्रश्न व्याकरण के स्फोटकवाद से प्रेरित है, बताएं स्फोटवाद से, व्याकरण के स्फोटवाद से क्या प्रेरित है इनमें से? तो वो ध्वनि सिद्धांत जो है वो मोटिवेटेड है, प्रेरित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्यशास्त्र में ध्वनि शब्द मानी जाती है व्यंग, भावना, व्यंग, व्यंग्य क्या रूपक, मतलब कि व्यंग व्यंजक। तो ये काव्यशास्त्र में ध्वनि शब्द जो है वो व्यंग व्यंजक माना जाता है। इसका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निरुक्ति। निरुक्ति नामक ग्रंथ में अलंकारों का सैद्धांतिक विवेचन सर्वप्रथम किसने किया? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो आचार्य यास्क ने निरुक्ति नामक ग्रंथ में सबसे पहले अलंकारों का सैद्धांतिक विवेचन प्रस्तुत किया और ये निरुक्ति पुस्तक किसकी है? आचार्य यास्क की ही है। बृहद देवता नामक ग्रंथ, बृहद देवता नामक ग्रंथ की रचयिता का क्या नाम है बताएं? तो बृहद देवता नामक ग्रंथ के रचयिता है सौनक ऋषि। क्या नाम है उनका? सौनक ऋषि। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है महोदय। प्रश्न है, भरत मुनि अपने नाट्य शास्त्र में कितने अलंकारों का निर्देश देते हैं? तो भरत मुनि जो है अपने नाट्य शास्त्र में चार जो है अलंकारों को निर्देश देते हैं नाट्य शास्त्र में। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ चुका है। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य बताएं। तो रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? बामन। आचार्य बामन ने रीति संप्रदाय का प्रणयन किया। किसने किया? आचार्य बामन ने रीति संप्रदाय का प्रणयन किया। ये बात आप सभी लोग भी जानते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रीति। बामन महोदय ने एक प्रकार से रीति संप्रदाय का प्रणयन किया। क्लियर? क्लियर।
बिल्कुल। तो रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? आचार्य वामन, बिल्कुल राइट आंसर सी। अगला क्वेश्चन से आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने भेद माने हैं? आचार्य कुंतक ने, आचार्य कुंतक जो है वक्रोक्ति संप्रदाय के आचार्य कौन है? वक्रोक्ति को, वक्रोक्ति के मतलब संप्रदाय के प्रणेता कुंतक है, ठीक है। और जो है औचित्य संप्रदाय के आचार्य कौन है? औचित्य संप्रदाय के आचार्य हैं क्षेमेंद्र, ठीक है। तो औचित्य संप्रदाय के प्रणेता आपसे पूछे तो क्या बताएंगे? क्षेमेंद्र। वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रणेता आचार्य कौन है? तो आप बताएंगे आचार्य कुंतक। आपसे पूछेगा ध्वनि संप्रदाय तो आनंदवर्धन, रीति संप्रदाय तो आचार्य वामन, ठीक है, रस संप्रदाय तो भरत मुनि और अलंकार संप्रदाय तो आपके आचार्य भामह, ठीक है, ध्यान रखेंगे। छह संप्रदाय को मिला करके। आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति कितने भेद माने? तो आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति के छह भेद माने हैं। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ चुका है, औचित्य को काव्य की आत्मा के रूप में प्रतिष्ठित करने वाले आचार्य कौन है? तो औचित्य को काव्य की आत्मा कौन मानते हैं? आचार्य क्षेमेंद्र मानते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है वक्रोक्ति, वक्रोक्ति जीवितम ग्रंथ है एक, वक्रोक्ति जीवितम एक पुस्तक है, किसने लिखा है? आचार्य कुंतक की पुस्तक है वक्रोक्ति जीवितम, बड़ी फेमस पुस्तक है। अगला क्वेश्चन है, रुद्रट वक्रोक्ति को शब्द अलंकार मानते हैं, इसे अर्थालंकार किसने माना है? बताएं। देखिए अलंकार कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, एक होता है शब्दालंकार और एक होता है अर्थालंकार, ठीक है। शब्दालंकार शब्दों में चमक पैदा करता है और अर्थालंकार अर्थों को एक प्रकार से संयोजित, संयोजित करता है। तो रुद्रट महोदय मतलब रुद्रट वक्रोक्ति को शब्दालंकार मानते हैं, इसे अलंकार अर्थालंकार कौन मानता है? वक्रोक्ति को अर्थालंकार कौन मानते हैं भैया? वक्रोक्ति को रुद्रट महोदय शब्द अलंकार मानते हैं, जबकि इसको वामन महोदय अर्थ अलंकार मानते हैं, ठीक है। अर्थ अलंकार कौन मानता है? वामन मानते हैं। और शब्दालंकार कौन मानते हैं? रुद्रट मानते हैं, ठीक है। वक्रोक्ति संप्रदाय के विरोधी आचार्य बताएं, वक्रोक्ति संप्रदाय के विरोधी आचार्य कौन है? आचार्य विश्वनाथ। इनकी पुस्तक कौन सी है? साहित्य दर्पण, बड़ी फेमस पुस्तक है। अगला क्वेश्चन है, वैदग्ध्य भंगी भनीति किसका सूत्र है? वैदग्ध्य भंगी भनीति ये सूत्र है किसका? आचार्य कुंतक का। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। आचार्य कुंतक काव्यशास्त्र में किस संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं? तो आचार्य कुंतक काव्यशास्त्र में वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य, वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य हैं कुंतक, ठीक है। वही क्वेश्चन घुमा करके आपसे कई बार पूछेगा, ध्यान रखेंगे इन चीज़ों को। अगला क्वेश्चन आ चुका है, औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? तो औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं Kshemendra. Option number C correct answer होगा।
औचित्य विचार चर्चा या आचार्य, औचित्य विचाराचार्य किस आचार्य की है पुस्तक? तो ये क्षेमेंद्र की है। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, समन्वयकारी आचार्य, समन्वयकारी आचार्य के नाम समादृश्य है, बताएं। समन्वयकारी आचार्य तो ये कहा जाता है क्षेमेंद्र को। Option number B correct answer होगा। सर्वप्रथम किस आचार्य ने औचित्य का संबंध रस से स्थापित किया? तो औचित्य का संप्रदाय मतलब औचित्य का संबंध रस से स्थापित करने वाले विद्वान है कौन भैया? आचार्य आनंद, मतलब Anand Vardhan. Option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। औचित्य को, औचित्य को स्वाभाविकता रूप में प्रत्युत्पादन करने वाले आचार्य कौन है? तो औचित्य को स्वाभाविकता रूप में प्रत्युत्पादन करने वाले आचार्य हैं भरत मुनि। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका नहीं, भरत मुनि स्वाभाविकता रूप में प्रति प्रत्युत्पादन करने वाले आचार्य नहीं, भरत मुनि हो सकते हैं, किताबों में भरत मुनि दिया, बट क्षेमेंद्र इसका राइट आंसर होगा, डी ऑप्शन। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा काव्य राम कथन पर आधारित है, बताएं। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इनमें से कौन सा कथन राम कथन पर आधारित है? कौन सा काव्य राम कथन पर रा, राम कथा पर आधारित है, बताएं। कामायनी, यशोधरा, नीरजा, भूमिजा, बताएं। तो राम कथा पर आधारित इनमें से कौन सा है? भूमिजा। भूमिजा कौन है? भूमि से उत्पन्न होने वाली कौन है? भूमि माने होता है पृथ्वी, जा माने होता है पुत्री। भूमि से उत्पन्न होने वाले को भूमिजा कहते हैं, इसीलिए माता सीता भूमि से उत्पन्न हुई थी, तो उन्हीं से आधारित एक प्रकार से है। तो माता सीता का जहाँ नाम आएगा वहाँ भगवान राम का नाम तो आना स्वाभाविक सी बात है। ए ऑप्शन। पथिन शब्दस्य प्रथमा एक वचन रूप है, बताएं। प्रथम प्रथम प्रथिन शब्दस्य प्रथमा एक वचन रूप, इसका होगा पंथा। Option number A correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, राज्ञी, राज्ञी या राजानी इत्योतो पदरूपः स्तः, ये एक प्रकार सप्तमी एक वचन विभक्ति, डी ऑप्शन। धेनु शब्द चतुर्थी एक वचने रूपम स्यात्, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धेनो, धेनो, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला क्वेश्चन आ चुका, प्रतीक के कितने प्रकार होते हैं? प्रतीक के कितने प्रकार होते हैं बताएं। प्रतीक के कितने प्रकार होते हैं? तो प्रतीक आठ प्रकार का होता है। Option number C correct answer होगा। रीति को वचन विन्यास कम मतलब विन्यास किसने कहा, बताएं। रीति को वचन विन्यास किसने कहा? आचार्य शेखर ने कहा। Option number B correct answer हो जाएगा इसका। 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, रीति को एक केंद्रीय तत्व के रूप में स्थापित करते हुए किसने कहा कि विशिष्ट पद रचना रीति ही? विशिष्ट पद रचना रीति ही किसने कहा? आचार्य वामन ने कहा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, साहित्य दर्पण के रचनाकार कौन है? आचार्य विश्वनाथ साहित्य दर्पण के रचनाकार हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सब प्रश्न पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ब्रह्मानंद स्वरूप परमानंद को काव्य का परम प्रयोजन किसने कहा? ब्रह्म आनंद रूप परमानंद को काव्य का परम प्रयोजन कहा था आचार्य मम्मट ने। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नाट्यशास्त्र के रचनाकार कौन है? तो आचार्य भरत मुनि। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ये सब प्रश्न का परीक्षा में खूब दबा के पूछे गए हैं। धर्मार्थ काव्य मोक्षेषु वैचछन्यम कलासु चा करोति प्रीति कीर्तिम चा साधु काव्यम निबंधनात् निबंधनम किस आचार्य की उक्ति है? आचार्य भामह की उक्ति है। ये option number A correct answer हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फल प्राप्ति हेतु शीघ्रतापूर्वक उद-, उधोरा किस कार्यावस्था में होता है? बताएं। फल प्राप्ति हेतु शीघ्रतापूर्वक उधेरा किस कार्यावस्था में होता है? तो प्रयत्न में होता है। किसमें? प्रयत्न में। अगला क्वेश्चन, काव्य अलंकार रचना है किसकी? काव्य अलंकार के लेखक कौन है? आचार्य भामह ने काव्य अलंकार पुस्तक लिखी है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन, स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए, रस को ब्रह्मानंद सहोदर किसने माना? रस को ब्रह्मानंद सहोदर किसने कहा? आचार्य विश्वनाथ ने रस को ब्रह्म, ब्रह्मादर, ब्रह्मानंद सहोदर के नाम से पुकारा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास। hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा भैया? परीक्षा गुरु। बिल्कुल राइट आंसर आपका है। hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास है आपका कौन सा? परीक्षा गुरु इज राइट आंसर. जिन्होंने भी परीक्षा गुरु लगाया उनका बिल्कुल राइट आंसर आ रहा है। ठीक है, तो आप सभी लोगों ने जितना भी आंसर किया है लगभग अधिकतर आंसर आपके करेक्ट ही आए हैं। ठीक है, तो बिल्कुल टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, चिंता न करें बिल्कुल भी। ठीक है, तो hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा है? परीक्षा गुरु है, लाला श्रीनिवास दास ने लिखा था इसको। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। दीप जले शंख बजे किस विधा की रचना है? दीप जले शंख बजे एक संस्मरण विधा की रचना क्या है? एक संस्मरण विधा की रचना है। अगला क्वेश्चन आ चुका है, दुलाई वाली किस विधा की रचना है? दुलाई वाली जो है ये एक कहानी है, किसने लिखा है दुलाई वाली रचना को, कहानी को? बंग महिला। किसने लिखा है? बंग महिला ने लिखा है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। काशी नगरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक, काशी नगरी प्रचारिणी सभा के संस्थापक थे बाबू श्याम सुंदर दास। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। ब्राह्मण पत्र के संपादक हैं, बताएं। ब्राह्मण पत्र के संपादक पं-, पंडित प्रताप नारायण मिश्रा जी ब्राह्मण पत्र के संपादक हैं। Option number C correct answer होगा। कुटज निबंध संग्रह के लेखक कौन है, बताएं। कुटज निबंध संग्रह के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। ये सब क्वेश्चंस परीक्षा में आ सकते हैं, ध्यान रखेंगे। चले, निम्न में से कौन पत्रिका नहीं है इनमें से, बताएं।
इनमें से कौन सी पत्रिका नहीं है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। देखिए, इंदु एक पत्रिका भी है, सरस्वती भी एक पत्रिका है, आनंद कादम्बिनी भी एक पत्रिका ही है, ठीक है। जबकि अगर बात की जाए भारत दुर्दशा की तो एक नाटक है, ठीक है। भारत दुर्दशा किसका नाटक है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है? hindi गद्य की किस विधा की रचना है? निबंध है ये। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसने लिखा है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने लिखा है। राजा भोज का सपना के कथाकार कौन है? राजा भोज का सपना किसने लिखा था भैया? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। राजा भोज का सपना लिखा है शिव प्रसाद सितारे हिंद ने। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, सभी लोग देखेंगे, भारतेंदु युग में किस पत्रिका का प्रकाशन हुआ? भारतेंदु युग में किस पत्रिका का प्रकाशन हुआ? आनंद कादम्बिनी का प्रकाशन भारतेंदु युग में हुआ। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। सैद्धांतिक आलोचना प्रमुख ग्रंथ नाटक किसने लिखा? फटाफट से आप बताएंगे। सैद्धांतिक आलोचना प्रमुख ग्रंथ नाटक किसने लिखा है बताइएगा। तो इसको लिखा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ चुका है, रचनाकार कौन है इसके बताएं। किसके रचनाकार भैया? टीका पद्धति के अंतर्गत लिखे गए ग्रंथ लाल चंद्रिका के रचनाकार कौन है? तो लाल चंद्रिका के रचनाकार हैं लल्लू लाल, ठीक है, सी ऑप्शन। शिव सिंह सरोज किसने लिखा है? शिव सिंह सेंगर ने। किसने लिखा है? शिव सिंह सेंगर, ठीक है। शिव सिंह सरोज किसने लिखा? शिव सिंह सेंगर। क्लियर, ध्यान रखेंगे। इस तरीके से आप लोगों ने कई सारे प्रश्नों को समझ लिया। मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। अगर आपको इस जो है पूरे के पूरे model paper का पीडीएफ चाहिए, लिखित का पीडीएफ चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट का पीडीएफ अगर आपको लेना है, ठीक है, तो देखिए पीडीएफ आपको या पिछले वर्ष के question paper की पीडीएफ वगैरह प्राप्त करनी है तो आपको इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर एसएमएस करके ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, व्हाट्सएप का ग्रुप, ठीक है। आपको अपना नाम, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम, अपने सब्जेक्ट्स का नाम आपको लिख करके सेंड कर देना है। उसके बाद में आपके पास एक स्कैनर सेंड किया जाएगा, उसी पर आपको सौ रुपये सेंड कर देने होंगे। उसी में आपको सभी सब्जेक्ट के पीडीएफ नोट्स और वीडियो लेक्चर से सब आपको मिल मिल जाएंगे, जिसमें आपका को करिकुलर कोर्स भी शामिल कर दिया गया है। सारे सब्जेक्ट की तैयारी आपकी यहाँ पर हो जाएगी मात्र हंड्रेड रुपीज़ में। अगर आप गूगल पे फ़ोन पे नहीं चलाते तो आप किसी दूसरे से या किसी दुकान से जा कर के भी करवा सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद। और आपको बता दूं कि इससे पहले हम लोगों ने एक प्रकार से संस्कृत का model paper देखा, तो अगर आपने संस्कृत वाला ये वीडियो नहीं देखा है Paper-1 का, उसमें top 100 MCQs मैंने दो model paper में से संस्कृत के मैं दे चुका हूँ, तो अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण ये लेक्चर है, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बना रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।